जब किसी मनुष्य की मौत हो जाती है तो कई लोग घर में गरुड़ पुराण का पाठ कराते हैं। परंपरा है कि मरने के पश्चात तेरह दिनों तक आत्मा उसी घर में रहती है, इसलिए आत्मा को गरुड़ पुराण का पाठ सुनाया जाता है। ऐसा करने से मनुष्य को यमराज के दंड से मुक्ति प्राप्त होती है और सद्गति प्राप्त होती है। साथ ही इसे सुनने से अन्य व्यक्तियों को भी धर्म के मार्ग पर चलने की प्रेरणा मिलती है। गरुड़ पुराण में मनुष्य को कर्म के मुताबिक स्वर्ग एवं नर्क लोक मिलने का जिक्र किया गया है। जान कैसे निकलती है, मरने के पश्चात आत्मा का क्या होता है, आत्मा कब और कितने वक्त के लिए यमलोक जाती है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर गरुड़ पुराण में प्राप्त हो जाते हैं। इस क्रम में आज हम आपको बताने वाले हैं कि देवता यमराज के निवास स्थान यमलोक से जुड़ी कुछ रहस्यमयी बातें, जिनसे हो सकता है कि आप अनजान हों। नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल the Daivik Guru पर। दोस्तों, गरुड़ पुराण और कठोपनिषद में यमलोक के बारे में बताया गया है कि मृत्यु लोक के ऊपर दक्षिण में छियासी हजार योजन की दूरी पर यमलोक स्थित है। योजन प्राचीन काल में दूरी नापने का पैमाना था। एक योजन चार किलोमीटर के समान होता है। दोस्तों, यमराज के राजमहल का नाम कालित्री है और वे विचारभू नाम के सिंहासन पर विराजमान होते हैं। यमराज के महल में चार गेट हैं। कर्मों के अनुसार भिन्न भिन्न द्वार से लोगों का इसमें प्रवेश होता है। पापी लोग दक्षिण दिशा से प्रवेश करते हैं। दान पुण्य करने वाले व्यक्तियों का प्रवेश पश्चिम द्वार से होता है। सत्यवादी लोग और माता-पिता व गुरुजनों की सेवा करने वाले व्यक्ति उत्तर दिशा के द्वार से यमलोक में प्रवेश करते हैं। उत्तर वाले द्वार को स्वर्ग द्वार माना जाता है। यहाँ गंधर्व तथा अप्सराएं आत्मा का स्वागत करती हैं। दोस्तों, यमराज के सेवकों को यमदूत बोला जाता है। महांड और कालपुरुष इनके दो रक्षक हैं और वैद्य द्वारपाल हैं। दोस्तों, यमलोक में ही चित्रगुप्त का निवास है। चित्रगुप्त महाराज व्यक्तियों के कर्मों का लेखा जोखा रखते हैं। दोस्तों, यमराज का भवन का निर्माण विश्वकर्मा द्वारा किया गया है। yamraj ki sabha में कई चंद्रवंशी और सूर्यवंशी राजा रहते हैं, जिनके सुझाव तथा ज्ञान से यमराज प्रेतात्माओं को कर्म के मुताबिक फल देते हैं। दोस्तों, भगवान विष्णु यमराज के भवन की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि यमराज के भवन की चमक स्वर्ग के समान है, जहां अनगिनत प्रकार के पुष्प इस पवन को सुगंधित करते रहते हैं। इस भवन में एक बेहद आकर्षक सिंहासन है, जहां से युवराज विराजमान रहते हैं।
यहाँ पर yamraj ki sabha भी लगती है, जिसमें केवल धर्म के मार्ग पर चलने वाली आत्मा ही प्रवेश कर सकती हैं। ऐसी आत्माएं जिन्होंने कभी असत्य ना कहा हो और जो आध्यात्मिक प्रगति और शांत स्वभाव के हों और जिन आत्माओं ने दान पुण्य किया हो। साथ ही महल के मध्य में चित्रगुप्त का भवन है, जो काफी आकर्षक है, जहां बैठकर चित्रगुप्त आत्माओं के कर्मों का लेखा जोखा करते हैं और जिसमें लिखित पापी आत्माओं के माध्यम से उन्हें यातनाएं दी जाती हैं। दोस्तों, यमलोक में पुष्पोदका नाम की नदी बहती है। इसके किनारे पर खूबसूरत छायादार वृक्ष लगे हैं। यमलोक की यात्रा के चलते आत्मा कई बार इन पेड़ों के नीचे विश्राम करती है। पितरों द्वारा किया गया तर्पण तथा पिंडदान इसी जगह पर एक आत्मा को प्राप्त होता है। तो दोस्तों, इसी जानकारी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल the Daivik Guru को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। वीडियो में आप सभी अंत तक हमारे साथ बने रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।